एवं धर्म प्रेमी सज्जनों भगवान की जिब प्रपा होती है तो कभी धर्म की सच्चाई को जानने का आउसर मिलता है मुसल्मानों के बीच में लगातार कई वर्षों से हम जा रहे हैं और भारत वर्ष में एक नई प्रथा का प्रारम रखिया मैंने की जब जगत गुरु संकराचार्ज भी मुसल्मानों के बीच में जाकर के उनके प्रेम को समझ सके और इसलाम की सच्चाई को जान करके इसलाम को सारी दुनिया में एक इंसानियत का सबसे बड़ा पाच चिखाने वाला धर्म मानने के लिए लोगों को समझावे जब लोग इसलाम को बेदर्ब मुसल्मान को बेदर्ब तल्वार के जोर पर चलने वाला धर्म बताते हैं तो अगर शायद धर्ती में कोई दुखी होता होगा तो सबसे ज़्यादा दुख मुझको होता है ये न सचाई है और न कभी ये सचाई हो सकती है जिस इसलाम ने पहला कल्मा ही कुरान सरीफ का बताता है कि नहीं है इबादत के काबिल सिवाए परमातमा के और कोई ला इल्लाह इल्लाह मुहम्म्मद रसूल Deshalb भला याभ बताइए बेदों का रस बेदों का रस निचोड करके मुहम्म्मद सहब में परमातमा की इबादत करके परमात्मा के प्रेगाम को एक ही कलमे में दे दिया इससे बड़ा ग्रंथ दुनिया में और क्या हो सकता है अगर कुरान के पहले कलमे को ही पढ़कर के हिंदू अपने धर्म का पालन करना चाहे तो उससे बड़ा धर्मात्मा शायद कोई नहीं होगा कुरान को हमने गहराईयों में जाकर के तो नहीं अन्वो किया लेकिन कुरान के मानने वालों के हिर्दे की गहराईयों में जाके देखा कि अगर इसलाम को पूरी दुनिया अगर सरीकार कर ले तो इसमें कोई बुराई नहीं है इस्लाम परमात्मा के द्वारा बताया गया सिध्धान्त है इस्लाम किसी ब्यक्ति का अपना नियम नहीं है अपना सिध्धान्त नहीं है कुछ लोग भेद भाव पैदा करने के लिए इस धर्ती पर मुसल्मानों को बेदर्स कहः देते हैं इस्लाम को बॉरा कह देते हैं मैं कहता हूँ उनसे बुरा इस दुन्या में कोई नहीं है वो सैतान के बच्चे हैं खुदा के बच्चे नहीं है क्योंकि जहां तक मेरी अपनी पहुंच है हमने बेदों को पढ़ा पुरान को पढ़ा शास्प्रों को हिंदू धर्मगरंतों को पढ़ा उसके बाद में मुसल्मानों के बीच में जाना शूरू किया हमने मुसल्मानों से हाथ मिलाया हमारा बिरोष किया गया यह अंदा खाने वालों से हाथ मिलाते हैं संक्राचार्ज कैसे हैं अरे हमने कहा कि तुम्हारी समझ में नहीं आ रहा है वो पांच बार इबादत कर लेते हैं खुदा की तुम घास खाते हो और एक बार भी बात नहीं करते हो तो तुमसे बड़ा अधर्मी दुनिया में कौन है तुम अपने अधर्म को देखो किसी के परवित्रता के सिध्धानतों का दिरोश करना पहला अधर्म है आप क्या खाते हैं कैसे रहते हैं अगर हमें आप दुखी नहीं करते हैं तो आप से बड़ा इंसान दुनिया में कोई नहीं है हम घास खाएं और आपके दिल को चोट पहुँचा हूएं तो हमसे बड़ा अधर्मी कोई नहीं है दुनिया में कि कहने का ताथ पर इससर्फ एक है कि मैंने यह नभौ किया है कि यह एक बात जो मैंने देखा है आप लोगों से जो प्रेम मुझे मिलता है लोग पूछते हैं कि आप मुसल्मानों में क्यों जाते हो आप तो संक्राचार जो हमने का कि भाई मुसल्मानों से पूछो कि हमसे इ बीच में पैदा हुए और तुम मुसल्मानों से प्रेम नहीं करते हम तुम से प्रेम नहीं करते है कि मैं आप लोगों के बीच में आकर कि एक बात बताता हूं कुछ समय से हिंदु धर्म के नाम पर कुछ स्थाएं हिंदु मुसल्मानों में भेद पैदा करने के लिए और कोछ ऐसा कार्द किया जिसके वहने से आं हिंदु सिदा सादा विचारा जाने नहीं पाता है इसलाम क्या है और सनगत अ जर्मrant क्या है सनातन धर्म और इसलाम में कोई भेद नहीं है और हिंदू धर्म तो कोई धर्म ही नहीं है सनातन धर्म धर्म है और शायद जो संस्कित का सनातन सब्द है अगर किसी भाषा में उसको इसलाम कहा जाए तो कोई बुरी बात नहीं है कि इस्लाम और सनातन में कोई वेद नहीं है क्योंकि परमातमा एक है परमातमा सब का है यह संदेश रिषयों मुन्यों ने दिया और यहीं संदेश परमातमा का भेजा गुआ संदेश संदेश हम मुहम्मद सहाथ आप ने इस पैगाम को दिया तो हम बेर्षभाव क्यों करें कि यहां पर हम भारत का मुष्शल्मान एक बात बिलकुल अप्ष्ट करें अगर भारतका मुषल्मां सो गया तो भारत फो जाएगा इसलिए भारत को जगाना है तो मुसल्मानों को जागते रहना पड़ेगा भार कि सच्चे हिंदूrą को जो सचे सनातन धर्मी हैं उनको मुसल्मानों से प्रेम चाहिए मैं भेड नहीं चाहिए रेजी की भी मिल गई हैं और हम को चाहिए कुरान शरीफ सारी दुनिया में अगर इस घूत पर पहुंचाया जाहे और और पहुंचाना चाहिए मैं तो मुसलमानों से एक जरूर बात कहूंगा कि आप लोग एक चीज का ध्यान दें आप के पडोस में जिस भी भाषा को जानने वाला ब्यक्ति रहता हो जिस भी भाषा को कोशिश कीजिए कि आप इस कुरान जैसे पवित्र गंथ को उसको उसकी भ ऐसे ही इतने परीकर बीच में शंकra चार्ज को पहुंचने में और बोलने में कोई दिक्कत नहीं होगी शंकोच नहीं होगा आप लोग भी निडर हो जाईये आप लोग भी शंकोच छोड़िये हम जानते हैं कभी कभी शंकोच में कभी कभी इस देश के कुछ जो फिरका परस्त लोग हैं उनकी उल्टी सीदी और जनाओं में हम लोग एक दूसरे से मिल नहीं पाते हम हाथ पसारे हुए आपके सामने खड़े हैं आए हैं हम आपको गले से लगा रहे हैं लगाते हैं विम्नाइंगे गला भी मिलाइंगे अज्डररत पढ़ गई तो आप लोगों के लिए दिल कटाने की और सिरफ कटाने जुब अब पढ़ जाये इस्लाम की रक्षा के लिए संकराचार आप आपका इबादी को ही क्योंकि संकराचार इसमा भर् हमारा धर्म और आगे बढ़ेगा अगर हम मुसल्मानों को अपना सगा मानते हैं तो मुसल्मान परमात्मा का बनाया है आदमी का नहीं हिंदू जो अपने कहते वो भी जान लें कि वो परमात्मा के बनाएं हैं तो मुसल्मानों से भेदभाव करना बंद कर दें और हमारी तरह कि वो समय निकाले और यहां आए उनको तो मैं धन्यवाद क्या दूं मैं तो यह चाहूंगा कि परमात्मा उनको शक्त दे कि हम लोगों को सब को ऐसे ही सुन्दर दिब्वे बड़ी सभाओं में समोधित करते हुए और हम लोगों के उपर वो स्वयम कृपा बनाए पर लावे रखें और हम उनके साथ रहेंगे जए बिजयत्तों की सदा जीवन में उनका साथ देते रहेंगे इनी शब्दों के साथ जीवन में अब जब भी आत करेंगे जब तक मेरा शरीर आन विकलंद रहेंगे ओम शांती ही शांती ही शांती ही शांती ही